अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो क्या हाल है आप लोगों के? दोस्तों क्या हो अगर आपको एक प्रोफेशनल क्वालिटी किस्म का Thumbnail जो है वो फ्री में मिल जाए अपने वीडियो को पर लगाने के लिए, यानी आप एक अच्छा Thumbnail आपको बना बनाया मिल जाए अपनी वीडियो पर लगाने के लिए, तो यकीनन आप बहुत जो है वो एक्साइटेड होंगे, खुश होंगे, क्योंकि Thumbnail ऐसी चीज़ है जो आपकी वीडियो को रैंक करवाने में काफ़ी हद तक मदद करती है। आपने काफ़ी यूट्यूबर्स के मुंह से सुना होगा कि जो Thumbnail है ये आपकी जो वीडियो है उसको वायरल कराने में बहुत हेल्प देती है, क्योंकि वो आपका सीपीसी बढ़ाती है, यानी क्लिक पर रेट जो होता है वो आपका बढ़ाती है। जो कोई भी अगर इम्प्रेशंस जितने आपकी वीडियो पर जाते हैं, यानी कितने यूट्यूब कितने लोगों को आपकी वीडियो भेजता है, उसमें से काफ़ी जो लोग होंगे वो आपकी Thumbnail को देख के ही आपकी वीडियो पर क्लिक करेंगे। तो ये बातें तो वो थी जो मैं आपको पहले से पता होंगी, लेकिन अब बात यहाँ पर यह आती है कि यार एक प्रोफेशनल किस्म का Thumbnail हम लाएँ कहाँ से। अब एक तरीका जो है वो कंप्यूटर से Thumbnail बनाने का है, एडोब फ़ोटोशॉप से, सही है। अब वो तरीका जो है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी उस तरीके में, और यानी आपका घंटा डेढ़ तो उसमें लग जाएगा अगर आपको तरीका आता है एडोब फ़ोटोशॉप चलाने का। दूसरा तरीका है पिक्सल लैब जो एप्लीकेशन है उसे Thumbnail बनाने का। अब ये जो तरीका है ये भी इस पर मैं आई बटन पे लिंक दिया हुआ है, ये भी काफ़ी वाइड सा तरीका है, यानी कि इतना आसान नहीं है पिक्सल लैब से Thumbnail बनाना। लेकिन अब तीसरा तरीका जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ बड़ा ही सिंपल है और आपको एक प्रोफेशनल के साथ Thumbnail जो है वो बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। तो इसकी सबसे ख़ास बात यह है, तो मैंने ख़ुद इस तरीके को यूज़ किया है और काफ़ी जो अपनी वीडियोस पर इसके Thumbnail भी लगाए हैं। तो ये वीडियो आप पूरी देखते रहिए। अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हैं या ओल्ड भी हैं, अगर आपसे Thumbnail के बारे में कोई QUERIES या कोई क्वेश्चन है तो वो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं किसी भी टॉपिक के हवाले से। लेकिन अगर Thumbnail ख़ास तौर पर आपका अच्छा नहीं बन रहा तो ये वीडियो आप पूरी देखिए, इसमें आपको बताऊंगा कि आप बिल्कुल बना बनाया Thumbnail कैसे जो है वो हासिल कर सकते हैं। बनाना नहीं, आपने हासिल करना है। तो चलिए चलते हैं सीधा मोबाइल स्क्रीन पर, वहाँ पर देता हूँ दोस्तों आप लोगों को बाकी की जानकारी। वीडियो पूरी देखिएगा।
तो फ्रेंड्स आ गए हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर। मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहला काम जो हमने करना है वो ये करना है फ्रेंड्स कि अपना जो क्रोम ब्राउज़र है वो ओपन कर लेना है। अब क्रोम ब्राउज़र मेरे सामने आ चुका है। अब यहाँ पर जो चीज़ मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ वो आपने गौर से सुननी है। यहाँ पर आपको क्रोम में ऑलरेडी जो बने बनाए Thumbnail हैं वो बने होते हैं। अब आपने उसमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करनी है और सिंपली उसे अपनी वीडियो पर अपलोड कर देना है। यानी आपने कुछ चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है, वो चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने लगा हूँ। अब फॉर एग्जांपल जैसे कि मैंने वीडियो बनाई थी अपनी वीडियो पे how to increase, यहाँ पर आप सर्च करें how to increase Instagram followers, सही है फ्रेंड्स। ये देखें instagram फॉलोअर्स आ गए हैं ना। तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी, ये मैंने पूरा प्रूफ दिया था instagram। ये देखिए अभी भी ये मेरा वर्क काम कर रही है, थ्री न्यू फॉलोअर्स, तो यानी अभी भी मेरे फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं। वो आप जाकर मेरे channel पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपने इमेजेस पर आ जाना है सिंपली फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पर आपको एक क्वालिटी किस्म के जो Thumbnail है वो प्रोवाइड कर रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक का, तो वो आपको कभी भी नहीं आएगा। जो काम आप करेंगे इसके साथ वो काम मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आपने करना क्या है, फॉर एग्जांपल इसमें से मैं यहाँ पर यहाँ पर एक जो आपको जौन सी भी Thumbnail पसंद आ जाती है आप ले सकते हैं। मैं फॉर एग्जांपल ये Thumbnail डाउनलोड कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ से डाउनलोड इमेज कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। सही है, आपने इसे डाउनलोड कर लिया। ये देखिए ये मेरे फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं, अभी भी जो मेरा वो वाला मेथड है वो काम कर रहा है। अब आपने इसे डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आपने अपने पिक्सल लैब पर आ जाना है। अब पिक्सल लैब एप्लीकेशन में आप में थोड़ी सी इसमें मॉडिफिकेशन करनी है, ज़्यादा काम नहीं है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर आप इस थ्री थ्री नंबर वाले निशान पर आके यहाँ पर आपने इसे इंपोर्ट पर क्लिक करके यहाँ पर आपने जो अपना वही वाली जो डाउनलोड पिक्चर्स थी वो आपने यहाँ पर जो है ना वो ले आनी है। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ये पिक्चर्स मैं पूरी की पूरी यहाँ पर ले आता हूँ। तो सबसे पहले जो आप, जैसा कि आपको पता होगा, आपने इमेज साइज़ जो है वो youtube thumbnail का रख देना है। सही है फ्रेंड्स। अब ये देखिए youtube thumbnail का मेरा इमेज साइज़ आ गया है। तो अब मैं इसे थोड़ा सा जो है ना वो वाइड कर देता हूँ, नीचे से थोड़ी सी ये कर देता हूँ। अब आपने इसमें जो चीज़ करनी है वो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ। ये चीज़ आपने मिस नहीं करनी, वरना आप जो प्रॉब्लम इसमें खैर ज़्यादा नहीं आती, बहुत ज़्यादा रेयर चांसेस होते हैं कि अगर कोई क्लेम वगैरह भी आ जाए, लेकिन क्लेम नहीं आती। मैंने इसे काफ़ी यूज़ किया है, नहीं आती क्लेम। तो अब आपने यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर अपना जो पिछला कलर है वो भी इस जैसा कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर आपने कलर देखना है, कोई इससे ज़्यादा जो आ, बिल्कुल यानी कोशिश करनी है वो जो जौन सा कलर आपने इस साइड पर Thumbnail पर ऑलरेडी लगा हुआ है, आपने कोशिश करनी है कि आप जो अपना कलर है वो उसी तरह ही कर दें। अब ये वाला जो कलर है, ये वाला, ये तकरीबन जो है ना इस तरह का ही है, तो मैं इसे ठीक कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों ने ले आनी है अपनी पिक्चर, सही है। इसको थोड़ा सा मैं और छोटा कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप लोगों ने अपनी जो इस न्यू टेक्स्ट को मैं गायब कर देता हूँ। अब ये अगर आपको पिक्सल लैब चलाने का तरीका नहीं आता तो इसका पूरा ट्यूटोरियल मैंने आई बटन पर दिया हुआ है और एंड स्क्रीन पर भी मैं इसका लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप इसको जो है ना वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। फिर यहाँ पर आप अपनी पिक्चर ले आइए। अब यहाँ पर एक बार फिर इंपोर्ट पर जाइए और अपनी जो पीएनजी में कन्वर्ट पिक्चर है वो अपनी यहाँ पर इंपोर्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं जो है ना अपनी पिक्चर लेके आता हूँ, यहाँ पर जो मैंने ऑलरेडी पीएनजी में पिक्चर्स कन्वर्ट की हुई है। मैं फॉर एग्जांपल ये खान साहब के लिए आता हूँ, यानी कि आप अपनी पिक्चर ले आइए, वो ज़्यादा वो लगेगा। ये मैं आपको एज ए एग्जांपल बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप इसे थोड़ा सा यहाँ से छोटा कर लीजिए और यहाँ पर आप इसे अपनी पिक्चर्स को लगा लीजिए। अब यहाँ पर आपने उस तरीके का रिएक्शन देना जिस तरीके की वीडियो है। अब आपने यहाँ पर और यहाँ पर आप लिख लीजिए। अब ये जो आपने जो Thumbnail बनाया है ना ये, अब यहाँ पर इसे थोड़ा सा इधर कर देते हैं। अब ये मैंने पिक्चर्स थोड़ी सी वो इस तरह नहीं लगाई, अब पिक्चर पे थोड़ा सा स्ट्रोक वो अप्लाई कर लीजिए, आपका जो Thumbnail है वो ज़्यादा जो है ना क्वालिटी का लगेगा। तो मैं इसे यहाँ से यहाँ से मैं स्ट्रोक पर चला जाता हूँ। यहाँ पर आप आइए आइए, यहाँ पर ये स्ट्रोक का ऑप्शन है, इसको मैं इनेबल कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं जो स्ट्रोक है वो उसको थोड़ा सा जो है ना वो बढ़ा देता हूँ। अब ये देखिए पिक्चर के ऊपर वो वाइट वाइट सा निशान भी आ गया। अब ये जो Thumbnail है ये इतना अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि मैंने इसमें ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं की। आपने सिंपली क्रोम से Thumbnail उठाना है और यहाँ पर साइड पर अपनी पिक्चर जो है वो साथ लगा देनी है ताकि जो अगला जो जिसकी पिक्चर है वो उसको थोड़ा सा शक ना हो, यानी कि थोड़ी सी आपने इसमें मॉडिफिकेशन करनी है। साथ उसमें आपने लिख देना है लाइव प्रूफ वगैरह कुछ भी थोड़ा सा साइड पे और लिख दीजिए ताकि कोई मसला बाकी ना रहे। अब मैंने जो अपनी वीडियोस में Thumbnail ज़्यादातर ऐसे ही लगाए हैं क्योंकि ये बिल्कुल ईजीएस्ट वे है मेरे ख्याल से कि यानी आप Thumbnail बनाना इस तरह का बहुत डिफ़िकल्ट है, यानी आप instagram ये वो लिखते रहेंगे, तो यहाँ पर इस तरह का Thumbnail मेरे ख्याल से ईजीएस्ट वे है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को SUBCRIBE कर दीजिए। लेकिन अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह आ रही है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और उसके अलावा मैंने जो पिक्सल ऐप जिनको चलाना नहीं आता वो ख़ास तौर पर मेरी एक वीडियो आई बटन पे उसका लिंक होगा, वो वहाँ से पिक्सल लैब चलाने का कंप्लीट मेथड सीख सकते हैं। मैंने थोड़ी सी तफसीलन वीडियो बनाई है, यानी एक एक चीज़ मैंने उसे आप लोगों को बताई है कि पिक्सल लैब कैसे चलाते हैं। तो दुआओं में याद रखिएगा दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।